Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ अजवाइन का राइस ही है। अजवाइन राइस बहुत ही टेस्टी लगती है और सर्दी खांसी में खाओ तो सर्दी खांसी भाग भी जाएगी और बहुत ही टेस्टी लगती है। चले बनाते हैं, लेट्स गो. सबसे पहले कढ़ाई में और तीन चम्मच तेल डालेंगे। इसके अंदर आधा चम्मच जीरा, जीरा जैसा फूटता है उसमें आधा चम्मच सरसों, जैसे सरसों भी फूटने लगा है हमारा। इसके अंदर एक बड़ा चम्मच अजवाइन का डाल देंगे। डाल के इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी, इसे अच्छे से थोड़ा फ्राई होने देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा, जलना नहीं चाहिए। जैसे ये फ्राई हो रहा है इसके अंदर एक मुट्ठी भर के मूंगफली डाल दीजिए, पीनट्स। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं इसे। क्या ना सर्दी का मौसम अभी आ रहा है, बारिश भी चल रही है तो सर्दियाँ होती है लोगों को, और अजवाइन राइस खाने से बहुत अच्छा भी रहता है, सर्दी भी नहीं होती है और गर्माहट भी बनी रहती है शरीर के अंदर। इसको ढककर पीनट्स को थोड़ा सा पाँच मिनट पकने देंगे हम लोग। देखिए पीनट्स लाल हो गए हैं। इसके अंदर छः सात लहसुन की कलियाँ डाल के इसे भी अच्छे से फ्राई कर देंगे। इसके अंदर एक डंगर करी पत्ती और एक बड़ा सा प्याज और तीन हरी मिर्चें डाल के इसे अच्छे से मिला लीजिए। अगर बच्चों के लिए बना रहे तो हरी मिर्ची स्किप कर लीजिए। इसे अच्छे से भून लीजिए। इसमें ज़्यादा तेल नहीं लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है ये। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा कैसा बना ये डिश आपसे। इसके अंदर मैं बड़ा बोल दो कप से भी ज़्यादा बड़ा बोल है ये, आप जितना भी चाहे उतना राइस डाल सकते हैं अपनी मर्ज़ी अनुसार। मैं घर पूरा लेकर बना रही हूँ, मैंने डाल दिया है। इसके अंदर आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और बच्चों के लिए डालो तो लाल मिर्च पाउडर भी स्किप कर सकते हैं क्योंकि अजवाइन थोड़ा तीखा लगता है खाने में। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे राइस को पूरा। देखिए इस तरह से राइस को पूरा मिलाने के बाद धीमी आंच ही रखिएगा। इसके अंदर ढक के एक पाँच दस मिनट हम इसको फ्राई होने देते हैं। दस मिनट बाद इसे निकाल लीजिए। निकाल के इसके अंदर अच्छे से फिर वापस उसको अलट पलट करके अच्छे से फ्राई कर दीजिए। बहुत ही टेस्टी लगती है। जैसे कभी-कभी लगता है ना कि सर्दी हुई है, कुछ खाने को मन नहीं कर रहा है, रोटी भी खा चबाने में गले में दर्द होता है, तो ऐसा अजवाइन राइस बनाइएगा। खिचड़ी भी बहुत सारे जन को पसंद नहीं आता है <laughs> मैं स्पेशली जानती हूँ चीज़, तो इसलिए ये अजवाइन राइस बनाइए, सबको अच्छा लगेगा, गर्माहट भी बनी रहेगी, सर्दी होने वाले को गायब हो जाएगी। Thanks for watching.